आज हम एक यदुवन्स के बादें पढ़ेंगे। मैं थोड़ा सा बताऊं आपको तो यदुवन्सियों की यदुडाइनेस्टि या जो यदुवन्स है ऐसा माना जाता है कि बगवान कृषण के वनसद है। भगवान कृषण के जो पुत्र वे थे प्रद्युवन्स, उन प्रद्युवन्स से करते हैं कि यदुवन्स की एक साखा चली थी। और अपने राजस्थान में यदुवन्सियों की मुखेते दो रियासत दुआ करती थी। एक रियासत जैसलमेर और दूसरी रियासत थी करोली। जैसलमेर वाले जो यदुवन्सी थे ये थे भाटी। और करोली वाले जो यदुवन्सी थे ये थे जादोन। तो याद रहें भाही कि हम यदुवन्स के बारे में पढ़ रहे हैं यदुवन्स के बारे में पढ़ रहे हैं और यदुवन्स की दो ब्रांच हुआ करती थी राजस्थान में दो रियासतें इस्तापित हुई थी इनकी एक जैसलमेर रियासत जिसमें यदुवन्स की भाट जादोन राजवन्स ये पढ़ लेते हैं, पर एक जखली इनकी जो रूट है, इनका जो मूल है वो यदुवन्स के अंदर दिखाई देता है, तो हम इनके बारे में और पढ़ेंगे, तो आप जैसल मेर पढ़ेंगे तब हम और बातें करेंगे, तो आज हम सबसे पहले जैसल म जैसे भी ठेट राजस्तान के एकड़म पस्चिमी भूभाग में इस्तितिक रियासत, आज भी जब हम देखते हैं, तो हमें लगता है कि यार, जो थार का मरुस्तल है, उसका बहुत बड़ा भाग वो अपने अंदर घेरे है, रेगिस्तान, निर्जन, रेगिस्तान, जैसल मेर, अकाल के बारे में कहा गया, अकाल राजस्तान फ्यमाईन जो अकसर पढ़ते रहते हैं, कि पग पुगल धड़ कोटडो, कि अकाल के पेर पुगल के अंदर रहते थे, पुगल बिकांदर में एक इस्तान पढ़ता है, मैंने जब बिकांदर रियासत पढ़ा ही, तो कोटड़ा का ही था, पग पुगल धड़ कोटडो, कि पेर पुगल के अंदर है, धड़, धड़ जो है, वो कोटड़े के अंदर है, उद्रज बिकांदर और पेट, उदर का मतलब पेट, पेट बिकांदर में, वो जो अकाल नाम का, जो भी कोई महापुरूष है, जो अकाल मेर, बाकि उसका 24 और उसका जो ठिकाना है वो उसका जैसल मेर है, जैसल मेर के अंदर तो रहेगा ही, तो जब होते हैं लोकोगतियां, मुहावरे तक अकाल को जैसल मेर के साथ जोड़ते हैं, तो वो एकदम दुरस्त रादस्थान के ग्रियासत के बारे में आज हम जैसल मेरे का इती हास एक इधर एक logo लगाया वायज इस पर इधर एक सब लिखावा च्छत्रडा याद उपती जैसा कि मैंने बताया आपको अभी की जैसल मेरे के जो भाटी थे ये यदुवन्सी थे भगवान कृष्ण के वनसज माने जाते हैं इसलिए इनके साथ में उपादी पडि सत्रला यादुवन्सी याद उपन्सी भगवान कृष्ण पती का मतलब स्वामी यादुवन का वो स्वामी जो चत्र धारन करता है तो राजारा चत्र धारन करके बेठा करते थे तो दोगता है, यहो। नाम कि शत्रा लायद उपती वन्छज़ होनी की बजय से। ये दोहा जो मैं बोल रहा था आपके पगवान क्रिशन के जो पुत्र वे थे प्रदियुमन, प्रदियुमन का आगे जो वंसला उन लोगों ने इससे एक बड़े भुभाग पर उत्तर भारत में अपना कब्जा कर लिया था इवन यहां तक कहा जाता है कि उसके पीड़े में एक राजा वेते गजबाहू जिन गजबाहू ने गजणी की स्तापना की थी कि गजणी पर कभी यादों का अधिकार हुआ करता था यदुवंसियों का अधिकार हुआ करता था पर धीरे धीरे जब उस साइड से अटेक होने लगे सकों के सिथियन्स के युनानियों के इंडो ग्रिक्स के जब अठेक होने लगे तो वो रजे सिकूरता चला गया या कुछ लोग इधर इधर हड़ते पिछे की तरफ चले आये पंजाब की तरफ आते चले गए और उने में से एक धिर दिर एक बंडा वा बट्टी और वो भत्ती नाम का जो सासक था उसने 285 में 285 ही में एक किले की स्थापना की भत नेर जैसे आजकल हम हनुमान गड़ करते हैं भटी नेक नगर बसाया, चोटे नगर जो हुआ करते थे, उनको नेर कहा करते थे, जिसे बिका नेर बसाया, उसका नाम भट नेर हो गया, 285 के अंदर भट नेर की स्थापना की गई थी, अब आपके स्थापना एक बार वापस याद आजाने चीए, कि उद्यपूर की तो 1763, और यह आपकी देख लो, आप भट नेर की स्थापना 285 के बहुत पूराना बहुत पूराना बनावा है, तो बटी नाम का कोई बंदा था, उसने स्थापना की थी, राजस्थान के अपने उत्री छोर के उपर पड़ता था, और भारत की बयाई ये उत्री बाउंट एक तरफ बंगाल की खाड़ी आजाती, एक तरफ हिंद महासागर आजाया करता था, अलांकि इस साइड में भी हिमाले था हमारे, पर इधर से दो पास पड़ते, ख्यबर का दर्रा और बोलन का दर्रा, उन दर्रों से ओकर आकरमनकारी अक्सर इधर आया करते थे, और वो ज मतलब होता युद्धा, बहादूर, क्युमाड का मतलब दर्वाजा, उत्तर के दर्वाजे के बहादूर युद्धा, उत्तर के दर्वाजे के रिक्सा करने वाले, एक जेकलि आप हिंदी जब इसकी बोलते हो तो आप उत्री सीमा का परहरी, तो भाटियों ने लंबे समय इस उत्री सिमा के रक्षा की बटनेर की किले में बेठकर इसलिए उपाधी पढ़ गई इनकी उत्री सिमा का परहरी उत्तर बढ़ की वाड़ तो बढ़ का मतलब बहादूर या वेसे कहो तो सेफ्टी गाड एक तरे के सिक्योर्टी गाड ऑफ नदन जो बॉर्डर है आपका उत्री सिमा जो थी नदन बाउंडरी जो थी नदन फ्रेंटियर जो आपका था उसकी रक्षा करने वाले कोई थे तो उबाटी थे लंबाय समय तक इन्होंने निभाया भी इवन जब हम किला पढ़ेंगे तब मैं बताऊंगा कि 1398 में जब तैमूर लंग आकर्मन करता है उ भट्टी के बाद में एक जक्ली भट्टी लगने लगा पहला तो यदवनसी हुआ करता था पर यहां से भट्टी के बाद में नाम चैंज हो गए जैसे अगे बताता हूं कि भगवान राम का इक स्वाकू वंस था पर बीच में रगू हुए तो रगू की वज़े से हम उनक विजराज 2nd गुजरात के चलुक के राजा जैसिंग सिद्राज की बेटी से साधी करने के लिए गए थे और तब जो उनकी सासू थी उन्होंने उस समय कहा था इनको सबसे पहली बार कि आप उत्तरभड किमाड हो उत्तर की सीमा की रक्षा करने वाले हो और उसके बाद उन कोई पुछे कि उत्तरभड किमाड भाटी किसे कहा जाता है तो भाटियों को कहा जाता है और कोई उत्तरभड किमाड किसे कहा जाता है तो भाटियों कोई पुछे 17 याद उपती किसे कहा जाता है तो भाटियों कहा जाता है दोनों कारण मैंने बता दिये कैसा क्यों कहा जा दुन्डी नाम के राजा थे जिन्हों अटेक किया, मंगल राओ उनसे हार जाता है, और मंगल राओ हार के बाद मेरे गिस्तान की तरफ आता है, और मंगल राओ ने एक नई राजधानी के स्थापना की, तन्नोट, तन्नोट के स्थापना की थी एक नई राजधानी बना दी तो याद रहेगे, बटि ने, बटनेर की स्टापना गिए थी 285 में, मंगल राव गजनी के राजा डुंडी से अहारने के बाद नहीं राजदानी अपनी कहां बना लेता है, तर्नोट के अंदर नहीं राजदानी बना लेता है, हम तर्नोट का इतिहास आगे, और पढ़ते है फिर एक राजा वए देवराज नाम करके देवराज ने सुरुवात के अंदर अपने एक राजदानी बनाई पाकिस्तान के अंदर एक जगह पड़ती है जसलमय्ण के राज़ा शुरु में अपनी उपाधी लगाया करते थे 2005 तो देवराज के टाइम से इन्होंने जासल अमेरिक राजाओं ने उपाधी लगा रही शुरू किजी रावल तो देवराजबाद में एक नई राजदानी और बनाता है पहले देवराजबाद में एक नई राजदानी और बनाता है पहले देरावल बनाता है फिर एक नई राजदानी की स्ताफना करता है वो राजदान थी लोदरवा कभी यहां पर परमारों का धिकार हुआ करता था लोदरवा में परमारवा करते थे उन परमारों को हरा देता है और परमारों को हरा कर लोदरवा पर कबजा करता है लोदरवा पर कबजा कर लेता है तो अपने राजधानी कोई कहां लेकर आ जाता है लोदरवा के अंदर अपने राजधानी को लेकर आ जाता हुग जब लोदर पर कबजा करता है तो लोदरवा को राजधानी बना लेता है पर जब भी लोदरवा का नाम आता है तो इन भाटियों की आ परमारों की राजधानी से भी ज्यादा को याद किया जाता है तो राजस्थान के बहुत प्रसिद प्रेम कहानी को याद किया जाता है जो कि मुमल महि पढ़ती थी अमरकोट का एक सोड़ा राजकुमार था अमरकोट का राजकुमार वहा करता था महेंदर सोड़ा महेंदर सोड़ा की जो बहन थी उसकी साधी गुजरात जड़ेजा उंके अंदर की भी थी उसके जो जीजा जी थे हमीर जड़ेजा वो एक बार अमर कोट अपने ससुरा लाए वे थे और जब वो वापस जा रहे थे तो महंद्र उनको आगे बाई आगे तक लो में आपको रवाना करके आ जाता हूं मुमल के पहुंचता है महंद्र बहुत सुंदर था उसकी सक्ति को देखकर उसकी चतुराई को देखकर मुमल उसके पहुंचता है पर मोहित होती है और दोनों वहां पर गंधर वविवा जिसको आज के टाइम में आप बोलो ते लव मेरीज कर लेते हैं और महंद्र उसके बाद यहां से चला जाता है पर कहा जाता है कि महंद्र डेली रात को अपना उंट लेकर मुमल से मिलने के लिए अमर कोट से लोदरवा के से पहुंच जाता है तो यह वाला जो उंट इस पर बेठ गरी एक रात के लिए वहां पहुंच जाता है और एक बार उन्हों ने उंट चैंज करवा दिया वह उंदर अधर भेज दिया दूसरा यूट था उस दिन जो महंद्र था वह अमर कोट से तो निकला ल पिरेनगल से मिल थी मुमल की सूबिनें सेग्ए हर शेटीए अता है तो ऊसने वह मर्दाने कपड़ें पहंड के पहंड शब शूड़े और रात को महंडर आता है तो देखता है, और मुमल के साथ पुरुष सो रहा है जबकि वास्ताव में उसकी बहन सुमली सो रही थी महंदर को देखकर बड़ा जटका लगता है महंदर वहाँ से वापस चला जाता है उसके बाद वापस कभी नहीं आता है मुमल कई दिनों तक उसका वेट करती है यहां से विरह के गीत गाती है लेकिन अमर कोट में करनी कि महंदर की मelong की मुट्व होचो खेस लिए महंदर तो कहां से मिलेगा और मोमल को जैसे यह कहा गया कि महंदर की मुर्ति होगे मोमल के प्राण के प्राइड पखेर उर जाते है प्रेभ और दुक्रान्त हुआ तो वो जो मुमल महंदर की प्रेम कहानी जो आज भी पस्मी राजस्तान के अंदर बड़े लाड़ कोड और चाव के साथ में सुनाई जाती है वो प्रेम कहानी की जो नाई का मुमल है वो लोदरवा की राजकुमारी हुआ करती थी और जो महंदर था अमरकोट का राजकुमार था हलांकि इनका इन देवराज से इन भाइटियों से कोई लेना देना ने उसे बहुत पूरानी कहानी है पर फिर भी कभी कोई पूछे कि राजस्तान की प्रसिद लोग कहानी मुमल महंदर में मुमल कहां की राजकुमारी थी तो याद रहे आपके कि मुमल लोदरवा की तो देवराज ने दो राजधानिया बनाई थी पहले पाकिस्तान में देरावल फोट और उसके बाद परमारों को हरा कर उसने लोदरवा पर कब जा किया था लोदरवा की एक बाती अलग से मैंने बता दिया आपको और देवराज के बाद में रावल टाइटल लगने लगा थ यह पाकिस्तान का देरावल फोट है पाकिस्तान के पंजाब के बाहुलपूर जिले के अंदर देरावल नाम की एक जगह है जो किसी समय में भाटियों की राजधानी हुआ करती थी उसके बाद यह राजधानी को लोदरवा लेकर आए थे अच्छा बनावाई हूं बाहर से के अंदर राजधानी सुरुक्षित नहीं है सुरुक्षित राजधानी तो थोड़ा पाहड के उपर वगेरा वैसे बनाई जाए तो ज्यादा सुरुक्षित राजधानी रहेगी और पिर जैसल एक नई राजधानी की स्तापना करते हैं 12 जुलाई 1155 1155 को पाहड के उपर एक नया किला बनाकर जैसल मेर की स्तापना की गई तो जैसल मेर नामक एक नई राजधानी बनाई उन्होंने जैसल मेर को कैपिटल बनाते हैं वो अपनी और यहां पर किले का निर्मान करवाते हैं तो जैसल मेर की स्तापना करने वाले कौन थे तो जैसल ने बाद में जैसल मेर की स्तापना की थी तो सुरवात में हम उस्ट्षी पढ़ते हैं यह थो हम पढ़ते हैं कि पहले राजदानी इनकी आप वाटियों नहीं राजधानी जो बनाई थी वो जाकर आपके जैसल मेर को बनाया था पर अपने जब इसको इतिहासिक महत्यों से इस्ट्रे में देखते हैं तब अपने यही नाम मिलते हैं इसे पहले वाले हम वेसे सुनते हैं कि भगवान क्रिशन के वंस में गजबा हुए थ वो जबा हुने शबनी की स्तापना कि था बाकि जो भी उनकी राजधाने रही थी उनके वात ने सी बाते सुनी जाती है अपने याद रखने वाली बात इतनी है है तो आपके जैसल ने जैसल मेर के स्तापना की थी 12 जूल итог 11155 को जसलमेर की स्ताफना की गई थी और मैं थोड़ सी बात बता हूँ यहीं पर आगे तो मैं दो बात बता देता हूँ आपको एक बात मेरी बताईवी है कि पिले पत्थरों से बनावा किला है जो पिले पत्थर जब सूरज की रोशने में चमकते हैं तो सोने जैसे डिखाई देते हैं इसको स्वर्ण गिरी का किला कहा जाता है या इंगलिस में वोलेंट एक्जेक्ली गॉल्डन फूट कहा जाता है इसक आप किल्य की ये बात बताई भी थी, आप वापस याद रख लेना इस बात को, इसके बादमिक राजा बने मूल राज प्रथम, मूल राज प्रथम राजा थे, बास्ता में मूल राज प्रथम के जो पिता थे, जेद सिंग उनके टाइम से ही, जेद सिंग राजा हुआ करते थे, और मूल राज के पिता थे, उधर दिल्ली में सुल्तान हुआ करता था, अलाउदिन खिल जी, अलाउदिन खिल जी दिल्ली का सुल्तान, अलाउदिन खिल जी का एक आकरमन हम अकसर बार-बार पढ़ते हैं कि 1298-1999 के दोरान उसने गुजरात पर अटेक किया था, उसमें सौमनात का मंदिर तोड़ दिया था, मैंने आपको बताया है कि गुजरात बहुती धन धनने से संपन एक परदेश हुआ करता था, इसलिए अकसर दिल्ली में आने वाले राजा गुजरात पर अधिकार करना पसंद किया करते थे, अलाओ धिन खिलजी जब गुजरात अटेक करने के लिए जा रहा था, उसकी सेना हैं कहीं बीच के अंदर पड़ी थी, रेगिस्तान में रहने वाले लोगों के पास में आर्थिक संसाधन एकोनोमिक रिसोर्सेज हमेशा बहुत कम होते हैं, तो अजिविका का सधन क्या हो, employment हो क्या, खेती आपके हो नहीं सकती, खेती नहीं है तो उध्योग भी किस चीज के लगेंगे, खनीज बगेरा भी कोई यहां पर होते नहीं थे, तो क्या किया जाए, तो भूग तो मेटानी पड़े, खेती हो भी क्या इस्तिति थी कि अपना निस्चीत Bera देरा यदी जमा रखा तो जयसल मेरक अंदर जमा रखा तो जयसल मेरक अंदर बहाटियों गा एक बड़ा जोड़दार काम ता, एदर उसरी रियास्तों के अंदर वहां से डाके मार के कुछ नगुछ लेके आ जाये करते हैं तर उच डाकों से काम चला करता था वह ववस्ता आज दिन तक जा रही है बहाटियों का वह विशेस गुण उन्होंने अभी तक अपना खोया नहीं है और उस गुण का आपने एकदम प्रमपरागत तरीके से वह प यह पड़ी भी थी ठके हारे सहनिक रास्ते में जब सो गए रात को अचानेक जसलमेर वाले बाठीयों ने हमला किया और हमला करके वहां से उनके गोडे चुरा के लेके आगे अपने अलाओ दुनि खिलजीन बेचारा जब सुपा उठा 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 इसको लगा गया आपके साथ तो यही कर सकते हैं, कौन लेकी गया होगा, तो जैसले मेर कें तो राजकुमार रवा करते थे, रतन सिंग और तिलक सिंग, जिनों ने इसे काम किया होंगे, और तो किसने किया होंगे, यह लोग ले गए होंगे आपकी घोडे, जैसले मेर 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 बोलने का बड़ बोलते हैं उसको आप किसी का नाम भी बोलो कि तो आपका भी देख लेना भाई हम बोलेंगे मेंदर सिंग तो वो सिंग तो बोलते ही है और जैसल मेरे बाड मेरे साइडवाल इसको और छोटा कर देते हैं इसको किसी का नाम रतन सी है तो इसको बोलेंगे रतनिंग प्रियोग और कर लेते हैं, इसको नाम तिलक सिंग है, इसको कर देंगे तिलकिंग बोलियों की मधूरता है, बोलिया अपने अपने च्छत्र में अपने अलग विशेस परभाव को लिए वे रहती है मुझे जैसल मेर बाड़ मेर साइड वालों की दो चीजन तो बड़ी संदार लगती है, एक तो नामों के आगे आई एंजी लगा लगा के बोलना, मैर तो खुद का नाम राजवीर सिंग और सुरू सुरू में आया कोई बाड़ मेर जैसल मेर वालों ने पूछा गी नाम क्या यह लोगे से आई एंजी लगा लगा के भी बोलते हैं, तमाम नाम इनकी द्वार ऐसे बुले जाते हैं, और इससे भी जोड़दार मुझे यह लगा, कि यह बहुचन पलीूरल बहुत सांदार तरीके से बनाते हैं, इसे मैं एक्जम्पल दू तो रोटी, तो रोटी का बह बहुचन क्या होगा, तो सबजियां, लड़की का बहुचन क्या होगा, तो लड़कियां, इनके बड़ा अलग सिस्टम है, भाँचन बनाएंगे तो एक ही मात्रा लगा देते हैं, रोटी का बहुचन रोटे, सबजी का बहुचन सबजे, लकडी का बहुचन लकडे, अब यहां तक तो चलता है आँ आप सदे खुब सारी भुचन तो सादे है अर शादे क्या होता है अब बाकी सब में चल जाता है अब लड़की का भुचन लड़के माई सब बहुत सरे लड़के मैं सरु सुरु में जब जैपुर यहां तेहर ही करने के लिए है संयोंग से एक जो तो मैं तो मेरी क्लास की उनको बाते हैं कि आज हमारी क्लास में यह वाद इलिप शुर्ण यह पढ़ाया आज यह इस्टोरी पता चली यह राजा के बारे मापको पता है कि आज नई बात हमें पता चली है और वो अपने इंजिनिरिंग की हताहियां सुना इदर उदर की क्यों मेरे से तो इंदी नहीं भूली जाए प्लीज आपने जो लोकल लेंगे तो ननका बोलें लोकल लेंगे लिए अथा पर दिक्कत ही ये कियाग हृआ आप ओलें। अंच्छी मोझे प्रिफ ये श समझ ँचाहाaj गया जाएगी यह एक घर छिंब शोकाण्टौ। पाजमा आजाती है, हमारे वाली में कुछ प्रेशल वर्ड यूज में करते हैं, तेरे पल्ले नहीं पड़ने, मैंने का यार मैं सीख लूँगा, दिर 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 पल्ले पड़ने लग जाएगी, इतना कितना कंतर है, यह तो है नहीं कि आप फ्रेंच बोलेगी, उसने का अगल प्रेंटे भर एक पाउरनेप ले ले लें, तो थोड़ा कलास के अंदर एक दम यू इस पूर्थी महसूस करेंगे अपने, तो मैं कह दिया करता अकसर की आप मुझे दो बजे उठा देना, वो अकसर मुझे उठाते तो गए, बे बजी हमें खड़ा हो, बे बजी का क्या मत का था, मतलब उसके पात्र इस परकार के, और वो मुझे कहेंगे, बे लड़के हाते और हेक लड़को हातो, तो मैं बे का मतलब दो समझ गया, बे लड़के और हेक लड़को, तो तीन लड़के हो गए, उनका ना, बे तो लड़के हाते, लड़को तो हेक ही जटो, मैं का हा सब्जी दो तीन मनवालों तो अपने क्या बोलते हैं तो लड़कियां बहुत सारी होगी तुमां क्या बोलगा अच्छा मां बे लड़के मतलब दो लड़किया थी न हेक लड़को हाँ मुझे बड़ा जोरदार लगता है कि यह वला ठीक है फिर वो दिलिप सर अमें क्लास में सुनाया करते दे कि किसी जैसल मेर वाले के रूम पे गयर उसके रूम पे हिरोईनों के फोटो लगे दे साथ में एक और बंदा वो भी जैसल मेर कार हो गये मादूरे मिनाकसे प्रिते तो वह बात है वह बहुचन वाला बड़ा जोरदार लगता है ल्गता है अलावधिन खेल जी किसे ने बताया है कि रतनिंग को तिल तुम्हारे गोड़े ले गे अलावधिन खेल आज दिन तक आपने वह ने वापस किसी को नहीं दी दीगे गे उन्होंने बस माखन माखन चुराया था हम थोड़ सा आगे बढ़े में बाकी यह वाला मामलादे को परमपरागत है और बढ़कों का नाम इसके अंदर है तो वापस तो नहीं देंगे हम अलाओधिने कार मैं तुम्हारे पाकरमन कर दूंगा वो तेरे जो जी में आयना वो कर जाती है तो राजा मूलराज बन जाता है और मूलराज के समय में साका किया गया को यह जेसल मेर का पहला साका था आपने तो यह मानते है कि ज्यादा लंबा इत्ता आपने 301 के अंदर बताया था, मैंने उस दिन ही कहा था कि ऐसा RPSC मानती है, वो उसको उत्तर को सही मानती है, इसके लिए इसको मान लिया जाना चाहिए, बाकि हमारी इस्ट्री चु यह कती है कि जैसल मेर का भी पहला सका यह नहीं था, इसे पहले भी जैसल मेर में साके हो च में जो अलाउदिन खिल जी था, वो जैसल मेर पर अटेक करता है 1299 में और इस समय जैसल मेर का पहला साका होता है, गोडे वगेरा उठा के लिए आयते वहां से, इस वज़े से नराज था, और एक कटेंग अलाउदिन खिल जी ने मंदोर पर आकर्मिन किया था, उस समय जो पुछेगा जैसल मेर का पहला साका कौन से राजा गई टाइम में मुल्राज प्रतम, किस ने आकर्मन किया था, अलाउदिन खिल जी, बाकि प्लीज नहीं जाएं, कोस्म से सन में हुआ था, किते साल गहरा चला था, यह बातें आप से कभी भी नहीं पुछी जाएगी, यह पहला हुआ, फिर यह तो यहीं रजा होगे, इसी बहस के अंतर रजा होगे, या डंकी जी याद कर लोगे, सिंपल बात, जैसल मेर का पहला साका मुल्राज प्रतम के समय में हुआ था, इस समय दिल्ले के सुल्तान अलाउदिन खिल जी ने आकर्मन किया था, इतनी बात जासत में जहां पर आर्थिक संसाधन भी नहीं, रेविन्यू का कोई सिस्टम नहीं, वहां पर कबजा करके भी कोई क्या घरता, और हम आगे पढ़ेंगे कि जिसके बारे में कभी अबुल फजल ने कहा था, कि शरीर कीजे काठ कान, पग कीजे पासान, बक्तर कीजे लोहे क अब आता है, वरना जजेसलमेर पहुंचा ए नहां जाए, पत्थर के पेरों तो जेसलमेर पहुंचा जा सकता, वहां पर कभजा करके क्या कोई कर्ता भी कया आपने, इसके लिए जवाहरलाल नहरू ने कहा था कि जेसलमेर दुनिया का आठवा आश्त्री है, कि आप लोगो पिछे परिवार वाले और बचे वे थे, खुब सारे लोग साके में काम आगे, पर जो साके के अंदर कोई बच गए, उन लोगों में से दुर्जन साल था, और इन लोगों ने वापस कभजा कर लिया यहां पर, कभजा करने के बाद में वापस इनका तो रिती तो वही थी, इ इस बार फिरोज तुगलक डिली का सुल्तान था, फिरोज तुगलक ने आकरमन किया, और इस बार जो है, वो जसलमेर का दूसरा साका हुआ, दूसरा साका हुआ, शिम्पल यहां परिखने वाली बात की, जसलमेर का पहला साका मूल राज प्रथम के समय हुआ, जब जसलमेर का दूसरा साका दूरजन साल के टाइम में हुआ, जब आपके तिरोज तुगलक ने आकरमन किया, 1352 की बात है, प्रिसरा लूण करन, लूण करन के बारे में एक बात आपको बताई हुआ है, इसकी बेटी थी उम्मा दे, जिसकी साधी मारवाड के राजा मालदेव के साथ हुई थी और मालदे और उम्मा दे में भारमली नामग एक दसी की वज़े से विवाद हो जाता है, उम्मा दे मालदेव को छोड़ कर बाद में चले जाते हैं वहां से, कई जिन तक अजमेर के तारगड के ले में रते हैं, पिर जोदपूर के पास में कोसाना नाम का गाह का जाते हैं, यह कहाणी जो मेने आपको बताई थी कि वह मालदें के साथ नहीं रहते है, इसलिए हम उनको रूठी रानी के नाम से जानते हैं, मैंने ये भी बताया कि ऐसे कई रूठी रानियों कहानी यह आ आपने मिलता है, पर उनमें सब से फ्यमस रूठी रानी अम जमेर में उसके भी रुठीराणी के महल बने में हैं, तो अलग लग कहुई, पर वो उमादी सबसे दिक फहमस है, उसके पापा लुणकरन थे, ये बात मैंने आपको बता दी थे, कते हैं, लुणकरन के सासनकाल के दोरान, कंधार, अफगानिस्तान में जो जगह पढ़ती है, आपके कंधार, कंधार का कोई एक नवाब था, अमीर अली, अमीर अली के अपने भाई के साथ, वहां लड़ाई होती है, ये कंधार का सासक बनना चाहता है, परंतु इसका जो भी वहां पर भाई था, वो वहां का सासक बन जाता है, और अमीर अली को वहां से भगा देता है अमीर अली बहाग कर जैसल मेरे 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 म परिवार वहां पर रहता था, एक दिन अमीर अली ने लुनकरण को कहा, कि यार देख आपने दोनों कितने अच्छे दोस्त हैं, खाते पिते उड़ते बेड़ते सिकार करते सब साथ में हैं, बाही बने वे हैं दोनों, अपने परिवार नहीं मिले यार, कभी हमारी मेरी जो ब सदस्य हैं, ज्यादा तर वो तो फंक्षन के अंदर भाग लेने के लिए बाहर जाएंगे, और किले के अंदर के वल महिलाएं हैं, तो आप एक काम करना, उस समय आप अपनी बेगमों को बेज देना, महिलाएं महिलाएं डंग से आपस में मिल लेगी, अमीर अली अपने डे आपस मिल लेगी, और साथियों ने रामीर अली का कि मुर्ख इतना अच्छा मोटा है जैसल मेर के के लिए पर कबजा घतलेता हैं, रानियों के बेजने कहा हो सकता है, अपने ही चलते हैं, जो पूरू सही नहीं तो के लिए पर कबजा घतलेता हैं, उन लोगों ने प्लान बना आरप्लान बनाके, पहले जब बेग में वगेरा, राजपरिवार की महिलाइन जब बाहर निकलती तो पालकियों में बेठके जाया कलती चैने, उन का भै आमारे परिवार की तो 40-50 महिलाइन हैं, ये मिलने के लिए जाएगी, पालकी, एक पालकी को उठाने के लिए 4 जब किल्ये के पहले गेट पर पहुंची तो वहाँ जो गेट की पर था उसको डाउट हो गया, उससे लगा कि नहीं यार, पालकी में महीला नहीं, और पता चले, तियार एक तो कोई डेड कुंटल का डाकी बेठाओ, योद्धा जो होते थे वो रंगड हुआ करते थे यार, यह कोई राइनियां बेचरी युँँ 45-45 किलों की फूल जैसी नजुक हुआ गटती थे, यह कोई वो बेठी हुआ, पर नीचे वाले चार उठाने वालों के पेर डगमंग डगमं करें तो उसको डाउट हुआ, अंदर कोई, उनका यह तुमारी बेग में चेक करा हो यार, इतने कोई बेग में है, तुमारी जो नीचे वालों के पेर डगमंग डगमंग कर रहे हैं, उनको लगा, वो जो युद्ध आये थे, अमीर अली के जो सेना आई थी, उसको लगा यार, यदि इसने चेक वगरा करने की कोशिस की, तो अपना तो पोल खुल जाएगी, और पो अपने किले में घुसी नहीं पाएंगे, या पता बाहर जो लोग गए हैं तब तक हुआ जाएंगे, इससे तो अच्छा है, उत्रो यहीं पे, उत्रो अपने पे पहले गेट से मारने सुरू कूरो, जड़-ज़दा गेट कीपर ही तो खड़े हैं सारे के सारे, एक गेट प और लड़ाई सुरू कर दिया उन्होंने, अब क्या किया जाएं, ऐसा जब भी मोका हो कि आपकी सेना कम हो, दुस्मन की सेना ज़दा हो, तो अक्सर आपने राजस्थान में साके किये जाते हैं, साके में सारी महिलाएं होती हो अगनी के अंदर जल जाया करती, पुरुस कैस अहुतियां दी जाती थी, ब्रह्मन मंत्र बोलते थे, उसके बाद उन चंदन की लकडियों अंदर महिलाएं बेठा करती थी, पर आप इतना समय कहां कि आपके लिए चिता जलाई जाए, यग्ये करवाय जाए, मंत्र बुलवाय जाए, तब तक तो दुस्मन आके घेर अगनी के हवाले होके मरें, बले किसी दूसरे तरीके से मरें, इससे अच्छा है, आप सब हमें तलवारों से काट दो, तमाम रानिया राजपरविवार की जो महिला इन थी, उनको तलवारों से काट दिया गया, फिर वो वीर युद्धा जो भी 35-45 आजमी थे, वो उनसे ल सूचना मिली, तो बाहर वाले लोग आये और उन्हों ने अमीर अली को अब छुडवा लिया, अमीर अली को मार देते हैं, वापस की लिए के उपर अपना कबजा कर लेते हैं, पर इस घटना की वज़े से, उस अमीर अली के विश्वास गहात की वज़े से, यहां पर आदा सा कावा, जिसमें कहा जाता है कि जोहर नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ जोहर, क्योंकि अगनी नहीं जिलाई जा सकी, समझे इस बात को, इसका मतलब है कि जोहर वह होते हैं, जिनके अंदर अगनी जिलाई जाती है, इसलिए मुझे जल जोहर जैसी ववस्ताएं कभी समझ मे नहीं आई आप यह नहीं कह सकती कि महिलाएं मरी नहीं यहां पर महिलाएं मरी है जोहर को अगनी सनान कहा जाता था फायर बात पर यहां पर वो अगनी सनान नहीं हो पाया महिलाओं के मरने का तरीका वो तलवारों में कट कट कर खून बहे कर वैसे ही मरी थी तो उसको धारा सनान कहा जाता है धाराई बही थी खून की वहां पर महिलाओं ने धारा सनान जरूर किया था पर चुंकि वो अगनी सना नहीं हो पाया, जोहर नहीं हो पाया, केवल कैसरिया होता है इसलिए कहा जाता है कि जैसल मेर के अंदर आदा साका हुआ था तो याद रखना भी, कोई पूछेगा आपसे सिंपल सा कि जैसल मेर का आदा साका किसके समय में हुआ था तो जैसल मेरे का आदा साका लून करन के समय में हुआ था, जब कंधार के अमीर अली के विश्वास गहत के कारण महिलाएं जोहर नहीं कर पाई और पुरुसों को केसरिया करना पड़ गया था, अलांकि महिलाओं को तलवारों से काट दिया गया था, परंतु हम इसे आदा साक कहते हैं क्योंकि अगनी नहीं जलाई जा सकी थी, समय का अभाव था, टाइम नहीं था उनके पास में, इसलिए काट दो महिलाओं को तो और अपने लड़ते वे मर जाएंगे, हलांकि बाद में माल देव वापस इसके लिए कुछ दूआ लेता है, हम इसलिए कहते हैं कि जै किया, उसमें जोहर नहीं हो पाया, तता कि अबल केसरिया हुआ था, प्रियाद रखे लेना बाई ये तमाम बात हैं ना, तो ये थोड़ी समझने वाली सी बात थी, तो मैं जब सुरू-सुरू की कलासों के अंदर मैं बताता हूँ कि जोहर पहले हुआ करता था, और कैसरिया बाद में होता था, तो कई बार कई बच्चों के होता है, नहीं नहीं सर, हमने किताब में पढ़ा है, हमने वहां सुना है, कि पहले कैसरिया होता था, फिर जब उनकी हार निश्चित हो जाती, तब महिलाएं जोहर किया करती थी, नह अपने आप्सन नहीं है विकल्प नहीं है अपने पास में और अब तो हारेंगे, किले के अंदर रहेंगे, तो तो अन और जल से मर जाएंगे, इससे अच्छा है बाहर निकलो और दुसमन को जितना नुक्सान पहुंचा सकते हो, उतना नुक्सान पहुंचाते वे लड़ते और अधिकादिक नुक्सा पहुंचाया करते थे, कहते हैं, जैमल पत्ता वाले साके के अंदर जैमल अन 8000 सेनिक थे, उन्होंने अकबर के इन 40,000 लोग मार दिये थे, और आदमी अपने वाली पर आजाता नहीं, करो या मरो की, और फिर जब परिवार को पीछे जला के चला तो दुस्मन कब जागर लेगा, और जब ये बाहरी अटेक होने शुरू हुए थे, मुस्लिम अटेक होने शुरू हुए थे, तब ये इस्तितियां जदा उत्पन होने लगी थे, इससे पहले तक जब आपस में राजा लोग लड़ा करते थे, तो ये महिलाओं को उठाने अटेक होने लगे, तो लोगों लगा, और कोई तरीका नहीं अपने पास, ये होना ची, मैं और कभी वो पत्ता का एक मुझे बहुत अचा जेमल पत्ता वाले जो पत्ता थे, उनमें पत्ता के बारे में किसी एक कवी का बहुत अचा दोहा बोला हुए, कि नाना गिगा गीगो गीगली अपने मारवडी में छोटे बच्चों कहा जाता ना, तो नाना गीगा गीगली, अपने छोटे छोटे बच्चों को, गीगो मतलब लड़का गीगली मतलब लड़की को, छोटे छोटे बच्चों को, जामन कामन गेह, जामन मतलब माता जर्म देने वाली, का के बाड़या मतलब जला दिये हाथ ज्यों उस युद्धा ने अपने खुद के हाथों से उन सब को जला दिये उन सब को किनको जिनका नाम हमने उपर लिया है ना गीगा गीगलीन जामन कामनगे भड़ बाड़या नीच आध शूं कर्तब उन्चों नह और उसने दिखाया कि क कर्तव मतलब कर्तववे उन्चा है नेह से नेह मतलब सनेह कि मा के प्रती बच्चों के प्रती पत्नी के प्रती प्रेम हो सकता है पर उन सबसर बढ़के कर्तववे है कर्तववे किस बात का रश्टर के लिए मरने का उस समय चितोड नाम के उस मेवाड नाम के रश्टर के लोगों को लड़ना जरूरी था, उस कर्टववे के पालन के लिए उनके लिए परिवार भी कोई मायने नहीं रखा करता था तो वो बात यहां भी याद रहे कि जोहर और केसरिये में क्या-क्या वावस्ता हुआ करती थी, तो द्यान रखना थोड़ी सी आप बात तो लोड करन की टी बात, वहाई, इसके बात फिर मूल राज 2 वैत Belover 2 की टाइम में उसका सहां परधानमंत्री वैं लिए था सालिम सिंग और भणमास आदमी हो था सालिम सिंग और बहुत ज़ादा नियंतरन था सालिम सिंग का राजा के उपर भी सालिम सिंग ने एक तरीके से निंतरन करी लिया था जनता पर बहुत ज़दा अत्याचार की एर एक तो बहुत फ्यमस सी कहानी है कि सालिम सिंग बाणिये हुआ करते थे जाती कि और पास में जैसलमेर में गाउं पढ़ता था कुलधरा पालीवाल ब्रहमनो करते थे यहां पर एक बार सालिम सिंग कुलधरा गाऊंगे वहां उन ब्रहमनों की लड़की उनको पसंद आ गई और उन्होंने कहा कि इस लड़की से मैं साधी करना चाहता हूं पालीवाल ब्रहमनों ने कहा कि सर अंतरजाती विवा तो कैसे संभव हो सकता है आप बाणिय हो हम ब्रहमन है हमारी लड़की आपको कैसे दी जा सकती है सालिम सिंग ने कहा कि मैंने पूछा नहीं है बताया है आपको कि मैं करूंगा राय थोड़ी ले रहा हूं आपकी और इति तरीद को मैं बारात लेकर आऊंगा यह जी साधी करने के लिए तेयार रहो तो ठीक वरन कुल्धरा तो पुरा इंदर आकर बस गए ते यहां वेता के साथ खड़ी उस अपने पूराने व्यभाव को याद करती है, अक्सर हम उसको अब एक होरर सिटी के रूप में जानते हैं कि वो भूत हाँ हवेलिया हो गई है, बोलीवीड वाले न सुटिंग वुटिंग तो करते रहते हैं वहां पर, आमिताब बच्छन की सब्सक् अमेर के अंदर अपनी एक बहुत उंची हवेली बनवाई थी, सालिम सिंग की हवेली कोई पूछे कहां परिस्तित है, तो जैसल मेर में सालिम सिंग की हवेली है, फिर मुल राज सेकिंड की पार जब पढ़ नहीं ही रही थी तो 1818 में अंग्रेजों के साथ संधी कर लेता ह 1819 में अंग्रेजों के साथ संधी कर लेती, तो यह भी याद रखना भाई मुल राज सेकिंड के बारे में, दो बातें सालिम सिंग प्रदान मंत्री था, सालिम सिंग से संबन दी थी यह बात, और 1818 में अंग्रेजों से संधी, यह कुल धरा की हवेलीया है, आज भी बहुत अच्छे से पड़ी है, तो यह याद रखना, कुल धरा कोई पूछले, कुल धरा नामकिस्तान कहां इस्तित है, तो यह जैसल मेर, फिर जवाहर सिंग जो आजादी के समय, जैसल मेर के राजा थे, आजादी के समय जैसल मेर के सासक, ऐसा माना जाता है कि आधुनिक जैसल मे अधुनिक तो अभी तक जयवपूर को छोड़कर बाकी वाले राजस्थान के कोई सहर नहीं लगते थोड़े बहुत कोई लगे तो अजमेर भले ही लगे क्योंकि वहां पर अंग्रेजों का कब जा रहा था बागे तो जोड़पूर भीका नरी अजया के सबसे बड़े गाउं लगते हैं तो जैसलमेर तो डहनी लगता है पर यहां अधुनिक कहने का मतलब है कि उन्हीं की टाय में डाक आई उन्हीं की तार आया उन्हीं की तार रहा रहा यह एसी जो भी अधुनिकी करण की जो चीज कीला मना जाते है आजादी की जश्ट पास में 1945-46 के अंदर मोहंगड कीला बनाया गया तो अंतिम कीला अपने आप यह वो गया तो यह भी पूछे तो याद रहे है आपने यह जो बाहरत का अंतिम कीला मना जासा यह सुन ज़िए तो